Hello everyone, welcome to yourboxofyarn. आज हम लोग Mesh Stitch बना रहे हैं। ये वाली Mesh Stitch बहुत ही इजी है और फटाफट बन जाती है। इसको हम सिर्फ सिंगल क्रोशिया और डबल क्रोशिया दो स्टिचेस से हमने मिलकर बनाई है। बहुत ही इजी और फास्ट बनने वाली स्टिच है। ये क्रोशिया के बिगनर्स जो हैं वो लोग भी बहुत आसानी से बना सकते हैं। ये चार रो में बनी हुई स्टिच है। इसमें चार रो बनाई है मैंने और इसी तरह से बस आगे बढ़ते बढ़ते एक ही स्टिच है, सिंगल और डबल क्रोशिया स्टिच, इससे बनते बनते प्रोजेक्ट हमारा पूरा कंप्लीट हो सकता है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लूप बनाएंगे, इस तरह से नॉट बना लेंगे और इसको टाइट करके अपने इस लूप को हम अपने क्रोशिया हुक में ले लेंगे और टाइट करके फिर हम इससे चेन बनाएंगे। इसके लिए चेन हमें इवन नंबर्स में बनानी है। जितना भी आपका बड़ा प्रोजेक्ट हो, जैसा भी जो आप बनाना चाहते हो, उतनी लंबी चेन बनाकर इसको इवन नंबर्स में बनाना है। इवन नंबर में हमें चेन लेनी है। चेन की काउंटिंग हमारी इवन नंबर्स में होनी चाहिए और वो आपके प्रोजेक्ट पे डिपेंड करता है, आप कितना बड़ा छोटा जैसा भी बनाना चाहते हो वैसे बना सकते हैं। ये मैंने चेन बनाकर कंप्लीट कर लिए। अब इसमें सबसे पहले चेन को हम सिंगल क्रोशिया से फिल करेंगे। फर्स्ट रो हमारी सिंगल क्रोशिया की होगी। इसमें फर्स्ट चेन स्पेस में हम क्रोशिया हुक को लेकर सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये बनाई। फिर नेक्स्ट में हम अपने हुक को लेंगे। ये नेक्स्ट चेन स्पेस है हमारा, इसमें हमने अपने क्रोशिया हुक को लिया और सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाई। इस तरह से सिंगल क्रोशिया स्टिच से हम पूरी चेन को अपने फिल कर लेंगे। इसमें जो हमारी फर्स्ट रो है, पहले चेन बनाएंगे। चेन बनाने के बाद फर्स्ट रो हमारी पूरी सिंगल क्रोशिया स्टिच से बनेगी। नेक्स्ट चेन स्पेस में लिया और सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाई। फिर नेक्स्ट में लिया मैंने, फिर सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाई। इस तरह से पूरी चेन को हम फिल कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से सिंगल क्रोशिया स्टिच बनी और पूरी हमने चेन फिल कर ली। उसके बाद हम टू चेन्स बनाएंगे और वर्क को टर्न करेंगे और जो हमारा फर्स्ट चेन स्पेस है इसमें हमने डबल क्रोशिया स्टिच बनानी है, तो हम वर्किंग थ्रेड को अपने क्रोशिया हुक में लेंगे और जो हमारा फर्स्ट चेन स्पेस होगा इसमें हम क्रोशिया हुक को लेंगे और डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। टू टाइम्स लूप को निकालेंगे अपने हुक में से, फिर टू लूप्स आएंगे, फिर उनको निकाल देंगे, तो ये हमारी डबल क्रोशिया स्टिच बन जाएगी। अब हम एक चेन बनाएंगे। उसके बाद जो हमारे नीचे है उसमें एक चेन स्पेस को स्किप करके नेक्स्ट चेन स्पेस में अपने हुक को लेकर उसमें हम डबल क्रोशिया स्टिच बनाई। फिर से हम एक चेन बनाई बनाएंगे, फिर एक चेन को स्किप करेंगे, फिर नेक्स्ट चेन स्पेस में डबल क्रोशिया स्टिच, ये डबल क्रोशिया स्टिच, फिर एक चेन, फिर डबल क्रोशिया स्टिच, एक को स्किप करेंगे, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया स्टिच। इस तरह से हम अपने पूरी सेकंड रो को कंप्लीट करेंगे। एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, फिर एक चेन बनेगी हमारी, फिर एक चेन को स्किप करके नेक्स्ट चेन स्पेस में हम फिर से डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये तो इस तरह से गैप आते हुए हमारा ये सेकंड रो कंप्लीट होगी। ये देखिए इस तरह से बनता जाएगा, एक डबल क्रोशिया स्टिच, एक चेन, इस तरह से ये पूरी हमारे रो सेकंड रो जो है हमारी कंप्लीट हो जाएगी। और एंड चेन स्पेस में हम लास्ट में बिल्कुल बनाएंगे डबल क्रोशिया स्टिच। उसके बाद फिर दो चेन, एक चेन बनाएंगे। ये हमारी थर्ड रो आ गई। थर्ड रो जैसे हमारी फर्स्ट रो थी उसी तरह से सिंगल क्रोशिया स्टिच में थर्ड रो को स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट चेन स्पेस में ही हम फर्स्ट सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे और फिर ये जो चेन स्पेस है इसमें हम सिंगल क्रोशिया स्टिच लेंगे, एक सिंगल क्रोशिया स्टिच इसमें बनाएंगे। फिर स्टिच के ऊपर जो डबल क्रोशिया स्टिच बनाई है स्टिच के ऊपर स्टिच सिंगल क्रोशिया स्टिच की बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चेन स्पेस में सिंगल क्रोशिया स्टिच, फिर स्टिच के ऊपर स्टिच, फिर नेक्स्ट चेन स्पेस, सिंगल क्रोशिया स्टिच। इस तरह से पूरी ये थर्ड रो को हम कंप्लीट करेंगे। चेन स्पेस में एक सिंगल क्रोशिया स्टिच और फिर स्टिच के ऊपर स्टिच बनाएंगे। इस तरह से ये हमारी single crochet stitch third row में बनेगी और पूरा हम इसको इस तरह से कंप्लीट करेंगे सिंगल क्रोशिया स्टिच के साथ। ये हमारी ये वाली रो कंप्लीट हो गई और फिर से हम दो चेन बनाएंगे, फिर वर्क को टर्न करेंगे और ये जो हमारी सेकंड रो है इसको हम फोर्थ रो में फिर से रिपीट करेंगे। फर्स्ट चेन स्पेस में हमारे इसमें हम डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये वाला फर्स्ट में स्टार्टिंग से में जो हमारा होगा स्पेस, इसमें डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। ये देखिए, फिर हमारी एक चेन बनाएंगे, फिर एक चेन स्पेस को स्किप करेंगे, नेक्स्ट में हम डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। इस तरह से हम पूरी रो को फिर से कंप्लीट करेंगे। डबल क्रोशिया स्टिच, एक चेन, फिर एक चेन स्किप करके नेक्स्ट में हम डबल क्रोशिया स्टिच बनाकर ये हमने फोर्थ रो को भी कंप्लीट कर लिया। पहले हमारा सिंगल डबल सिंगल डबल, इस तरह से ये पूरी रो हमारी कंप्लीट होती जाएंगी। फर्स्ट और सेकंड रो है सिंगल क्रोशिया स्टिच की, डबल क्रोशिया स्टिच की, उस तरह से पूरी हमने ये कंप्लीट कर लिया। ये देखिए आगे मैंने बना के बताया है। इस तरह से ये हमारा प्रोजेक्ट बनता जाएगा। Thank you for watching.